आज की वीडियो में हम आपको चंद्रप्रभा वटी के बारे में जानकारी देने वाले हैं। चंद्रप्रभा वटी आयुर्वेदिक की क्लासिक मेडिसिन है, जो अनेक बीमारियों को अकेले ही दूर करने की क्षमता रखती है, जैसे कि किडनी से संबंधित रोग, मूत्र संबंधी विकार, पाचन संबंधी विकार, शारीरिक और मानसिक कमजोरी, पुरुषों में वीर्य संबंधी विकार, महिलाओं के रोग, यूरिक एसिड की समस्या, डायबिटीज, प्रमेह रोग, धात रोग, स्वप्न दोष जैसी विभिन्न प्रकार की समस्याओं को दूर करके शरीर को शक्ति प्रदान करता है। चंद्रप्रभा वटी सभी कंपनियां बनाती हैं। आप किसी भी कंपनी का लेकर इस्तेमाल कर सकते हैं। हमारे पास ये डाबर की है, आप अपनी पसंद की कंपनी ले सकते हैं। यह गोलियां आपको मेडिकल स्टोर पर, आयुर्वेदिक दवा स्टोर पर आसानी से मिल जाएंगी। यदि आप इनको ऑनलाइन खरीदना चाहते हैं तो वीडियो का डिस्क्रिप्शन चेक करें, हम आपको कुछ कंपनियों के लिंक वहां पर दे देंगे। चलिए अब जानते हैं चंद्रप्रभा वटी के द्रव्य घटक, इसके अंदर कौन कौन सी जड़ी बूटियां और भस्म मिलाई गई हैं। इसके अंदर चंद्रप्रभा, जिसे कचूर, षष्ठी आदि नाम से जाना जाता है, बचा, मुस्ता, भूनिम्ब, अमृता, देवदारू, हरिद्रा, अतिविषा, दारू हरिद्रा, पीपली मूल, चित्रक, धनियक, हरितकी, विभक्ति, अमलकी, चव्य, विडंग, गज पीपल, सौंठ, काली मिर्च, स्वर्ण मारिच भस्म, यवक्षार, सज्जी खार, सेंधा नमक, शौचार्य नमक, विड लवण, विड लवण, विड नमक, द्रवित, दंती, तेजपत्ता, दालचीनी, इलायची, पीपली, वंशलोचन, लोहा भस्म, शिलाजीत, शुद्ध गुगलू और मिश्री, इन सभी को अलग अलग अनुपात लेकर यह गोलियां बनाई जाती हैं। तो चलिए दोस्तों, आप जानते हैं कि हम इस चंद्रप्रभा वटी को किन किन बीमारियों में उपयोग कर सकते हैं और किस तरीके से इसको लेना है। चंद्रप्रभा वटी मूत्र संस्थान पर विशेष प्रभाव डालता है और वहां पर होने वाली सभी समस्याओं को दूर करता है, जैसे कि मूत्र त्याग करते समय जलन का होना, रुक रुक कर आना, मूत्र में चीनी आना, एल्यूमिनियम आना, जलन होना या इंद्रियों की कमजोरी जैसी समस्याएं ठीक होती हैं। चंद्रप्रभा वटी किडनी रोगों में भी बहुत ही लाभकारी होती है। किडनी के खराब होने पर मूत्र की उत्पत्ति कम हो जाती है, जो शरीर में अनेक रोग उत्पन्न करती है एवं मूत्राशय में विकृति होने से मूत्र आने पर जलन, पेड़ू में जलन होना, मूत्र का रंग पीला होना या अधिक दुर्गंध वाला होना, इन सभी में चंद्रप्रभा वटी एक उत्तम कार्य करती है। इससे गुर्दे की कार्य क्षमता बढ़ती है, जो शरीर को साफ करती है और बढ़े हुए यूरिक एसिड और यूरिया आदि तत्वों को शरीर से बाहर निकालती है। यदि आप किडनी रोगी हैं तो किसी आयुर्वेदिक चिकित्सक से सलाह लेकर इन चंद्रप्रभा वटी का सेवन कीजिए। चंद्रप्रभा वटी बीमारियों को दूर करने के साथ साथ शरीर को शक्ति भी प्रदान करती है। जो व्यक्ति अत्यधिक दुबले पतले हैं या शारीरिक या मानसिक रूप से कमजोर हैं, शरीर में चुस्ती फुर्ती नहीं है, तो वह इस चंद्रप्रभा वटी गोली का सेवन करके अपनी शरीर की शक्ति को बढ़ा सकते हैं। यह शरीर में स्फूर्ति लाती है, स्मरण शक्ति को बढ़ाती है। चंद्रप्रभा वटी के नियमित सेवन करने से यह आपको टॉनिक की तरह लाभ देती है। शरीर की शक्ति बढ़ाने के लिए चंद्रप्रभा वटी के साथ लोद्र सब या पुनर्वा सब का भी उपयोग कर सकते हैं। चंद्रप्रभा वटी शरीर के विषैले तत्वों को बाहर निकालती है।
महिला और पुरुषों के रोग में भी यह बहुत ही अच्छा लाभ दिखाती है। पुरुषों में अत्यधिक सुख क्षय या गलत कारणों से वीर क्षय करने के कारण आई कमजोरी को दूर करने में चंद्रप्रभा वटी विशेष लाभकारी होती है। यह स्त्रियों में अधिक रस होने से शरीर की क्रांति नष्ट हो गई है, शरीर की चमक खत्म हो गई है, रंग पीला पड़ गया है और थोड़ा सा ही काम करने पर थकान होने लगती है, आंखें अंदर धस गई हैं, भूख कम लगती है, पाचन शक्ति बिगड़ गई है। ऐसे में चंद्रप्रभा वटी का सेवन करना लाभकारी होता है। इसकी दो दो गोली सुबह शाम दूध के साथ सेवन करने से विशेष लाभ मिलता है। यह स्पर्म काउंट को बढ़ाता है, शरीर की सातों धातुओं को पुष्ट करता है और ब्लड प्रेशर को नॉर्मल रखता है। यह शुक्रवाहिनी नाड़ियों को मजबूती प्रदान करता है। अन्य औषधियों के साथ लेने से विशेष लाभ प्राप्त होता है। स्त्रियों में मासिक संबंधी विकारों में चंद्रप्रभा वटी बहुत ही अच्छा फायदा दिखाती है। यह गर्भाशय की कमजोरी को दूर करके शरीर को स्वस्थ बनाती है। गर्भाशय के बढ़े हुए आकार, उसकी रसोली आदि समस्याओं में चंद्रप्रभा वटी अच्छा लाभ दिखाती है। अत्यधिक मैथुन या फिर अधिक संतान होने से या अन्य कारणों से गर्भाशय कमजोर हो जाने पर कष्ट के साथ मासिक धर्म आना, अधिक ब्लीडिंग होना, ल्यूकोरिया जैसी समस्याओं में यह अच्छा फायदा दिखाती है। पीसीओडी में भी इसका उपयोग करना लाभ दिखाता है। इसके साथ अशोक घृत, अशोकारिष्ट, फलाघृत आदि औषधियों का सेवन करना चाहिए। चंद्रप्रभा वटी एक अच्छा दर्द निवारक का काम भी करती है। जिन स्त्री पुरुष को जोड़ों में दर्द, गठिया, वात, जोड़ों में सूजन आदि की समस्याएं रहती है, वह भी इसका नियमित सेवन करके लाभ ले सकते हैं। पाचन संबंधी विकारों को दूर करने के लिए भी इसका उपयोग किया जाता है। इसका नियमित सेवन करने से मंदाग्नि, अजीर्ण, भूख न लगना, कमजोरी महसूस होना, मलमूत्र के साथ वीर्य का गिरना, बार बार मूत्र आना, ल्यूकोरिया, वीर दोष, पथरी, अंडकोश में हुई खराबी, पीलिया, कमर दर्द, नेत्र रोग, स्त्री पुरुषों में जनेन्द्रियों से संबंधित रोगों को दूर करने के लिए इसका उपयोग किया जाता है। यदि आप इन गोलियों का उचित आहार विहार के साथ सेवन करते हैं तो आपको निश्चिंत लाभ मिलेगा। चंद्रप्रभा वटी सेवन करते समय अधिक तले हुए और कब्ज कारक पदार्थों का सेवन नहीं करना चाहिए। जल्दी पचने वाले और सुपच्य आहार का सेवन करें। यदि परहेज का ध्यान रखते हुए आप इन गोलियों का सेवन करते हैं तो आपको निश्चित लाभ मिलेगा। इसकी दो दो गोली सुबह शाम पानी या दूध के साथ लेना चाहिए। अधिक कमजोरी होने पर इनको दूध के साथ लेना चाहिए या फिर अपने वैद्य की सलाह अनुसार इसका सेवन करें। यदि आप इन गोलियों के बारे में अलग से कोई जानकारी प्राप्त करना चाहते हैं तो नीचे कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं। आशा करते हैं कि जानकारी आपको पसंद आई होगी। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। फिर मिलते हैं नई जानकारी के साथ नई वीडियो में। नमस्कार।